दसवां पाठ, पृष्ठ संख्या सत्तावन से उनसठ तक। कविता, हम धरती के लाल। देश हमारा धरती अपनी, हम धरती के लाल। नया संसार बसाएँगे, नया इंसान बनाएँगे। सुख स्वप्नों के स्वर गूंजेंगे, मानव की मेहनत पूजेंगे। नई कल्पना, नई चेतना की हम लिए मशाल, समय को राह दिखाएँगे। एक करेंगे हम जनता को, सींचेंगे समता ममता को। नई पौध के लिए पहनकर जीवन की जयमाल, रोज त्योहार मनाएँगे। सौ सौ स्वर्ग उतर आएँगे, सूरज सोना बरसाएँगे। दूध पूत के लिए बदल देंगे तारों की चाल, नया भूगोल बनाएँगे, नया संसार बसाएँगे। कवि हैं शील। अभ्यास। शब्दार्थ। लाल अर्थात पुत्र या बेटा या सपूत। संसार अर्थात दुनिया। स्वर अर्थात ध्वनि या आवाज़। राह अर्थात मार्ग, रास्ता या पथ। स्वप्न अर्थात सपना। समता अर्थात बराबरी का भाव। पूत अर्थात पुत्र या बेटा। त्योहार अर्थात पर्व या उत्सव। एक कविता से। इन पंक्तियों को पढ़कर उत्तर दो। क। नया संसार बसाएँगे, नया इंसान बनाएँगे। तुम्हारे विचार से नया संसार बसाने और नया इंसान बनाने की ज़रूरत है या नहीं? कारण भी बताओ। ख। रोज त्योहार मनाएँगे। तुम्हारे विचार से क्या रोज त्योहार मनाना उचित है? अगर हाँ तो क्यों?
ग। सौ सौ स्वर्ग उतर आएँगे, सूरज सोना बरसाएँगे। दूध पूत के लिए बदल देंगे तारों की चाल। क्या ये बातें संभव हो सकती हैं? इनका कारण भी पता करो। घ। कवि, हम धरती के लाल ही क्यों कहना चाहते हैं? दो, वाक्य बनाओ। सुख स्वप्नों के स्वर गूंजेंगे। इसमें स अक्षर बार बार आया है। तुम भी इन वर्णों से वाक्य बनाओ। ध्यान रखो कि उस वर्ण से शुरू होने वाले तीन शब्द तुम्हारे वाक्य में हों। क क से वाक्य बनाओ। ख, त से वाक्य बनाओ। ग, द से वाक्य बनाओ। तीन, शब्द सज्जा। क, हम नया भूगोल बनाएँगे। इस पंक्ति में भूगोल शब्द की जगह और कौन-कौन से शब्द आ सकते हैं? इन शब्दों में से छांटो और कुछ शब्द स्वयं सोचकर लिखो। शब्द हैं संसार, कल्पना, इंसान, पौधा, चेतना, जमाना, दुनिया, इतिहास। ख। इन शब्दों को तुम्हारे घर की भाषा में क्या कहते हैं? क। देश को क्या कहते हैं? ख। धरती को क्या कहते हैं? ग। दूध को क्या कहते हैं? घ। जनता को क्या कहते हैं? अंग। त्योहार को क्या कहते हैं? च। इंसान को क्या कहते हैं? चार। सोचो और बताओ। क। कवि एक नया संसार बसाना चाहता है, जहाँ मानव की मेहनत पूजी जाए, जहाँ जनता में एकता हो, जहाँ सब समान हो, जहाँ सभी सुखी हों। तुम्हें अपने संसार में ऊपर लिखी बातें नज़र आती हैं या नहीं?
इन बातों के होने या न होने का क्या कारण है? ख, तुम भी अपने संसार के बारे में कल्पनाएँ ज़रूर करते होगे। अपने सपनों की दुनिया के बारे में बताओ। पाँच, कैसे? बताओ तुम ये काम कैसे करोगे? शिक्षक से भी सहायता लो। क, समय को राह दिखाना। ख, जनता को एक करना। ग, तारों की चाल बदल देना। घ, नया भूगोल बनाना। अंग, नया इंसान बनाना। छह, यह भी करो। ऐसी ही एक और कविता खोजकर अपनी कॉपी में लिखो। तुम स्वयं भी कविता की रचना कर सकते हो।